कितना अच्छा होता ना हमें कोई ऐसी चीज़ मिल जाती जो हमारे शरीर के, जो हमारे चेहरे के, हमारे हाथ पैरों के अनचाहे बालों को आसानी से हटा दे, जिसे बनाना आसान हो, जिसे लगाना आसान हो और जिसे छुटाना भी आसान हो, रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिल जाए। जो हमारे चेहरे के, हाथ के जो अनवांटेड हेयर होते हैं ना दोस्तों, ये हमारी सुंदरता को फीका कर देते हैं। और इसके लिए हम लोग तरह तरह के उपाय करते हैं। कई बार तो दोस्तों हम लोग वैक्सिंग कराते हैं, थ्रेडिंग कराते हैं, हेयर रिमूवल क्रीम का इस्तेमाल करते हैं, जिससे हमारी स्किन ख़राब होने लगती है। कई बार हमारी स्किन बहुत जल्दी लूज़ होने लगती, उम्र नहीं हुई रहती और चेहरे हाथों पर झुर्रियाँ आना स्टार्ट हो जाती हैं। इसका कारण है बहुत ज़्यादा थ्रेडिंग, वैक्सिंग कराना। जितना हो सके नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करें। आज आपके लिए उन्हीं में से एक ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ जिसके पहले बार के इस्तेमाल से ही आपको फ़र्क महसूस होगा। छोटे छोटे चेहरे पर जो रोए हैं ना, उसे दूर करेगी कॉफ़ी। कॉफ़ी ले सकते हैं आप, कॉफ़ी की जगह हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं इस वीडियो में दो अलग अलग चीज़ें आपको बताने वाली हूँ। हल्दी से भी, कॉफ़ी से भी पैक बनाकर बताऊंगी, लगाकर भी दिखाऊंगी। शक्कर को यहाँ पर मैंने थोड़ा क्रश कर लिया, थोड़े मोटे मोटे दाने हैं शक्कर के, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं किया है ताकि शक्कर जल्दी से आ, मिक्स हो जाए। थोड़े एक दरदरी सी शक्कर है, बहुत मोटे दाने थे इसलिए मैंने इसे क्रश किया है। आप शुगर की जगह हनी, शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहे एक दो चम्मच शक्कर लीजिए या फिर आप शहद भी ले सकते हैं। आज मैं यहाँ पर शक्कर का इस्तेमाल करूँगी क्रश की हुई। सबसे पहले मैंने यहाँ कॉफ़ी ली है। कॉफ़ी जो होती है एक बहुत बेहतरीन ब्यूटी प्रोडक्ट भी है। कॉफ़ी क्या करती है पता है दोस्तों? हमारे स्किन के दाग धब्बों को दूर करती है, रंग को गोरा करती है और साथ ही साथ हमारे इस पैक को ज़्यादा पावरफुल बनाती है। एक ऐसा जादुई पैक बनेगा जो आपकी स्किन से जुड़ी हुई सारी समस्याओं को दूर करेगा। आपके चेहरे पर निखार आएगा, चेहरे के सारे रोएं, अनवांटेड हेयर बिल्कुल अलग होंगे। अब आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों कि इस वीडियो में दो तरह की रेमेडी बता रही हूँ। तो रेमेडी नंबर वन, जिसका इस्तेमाल केवल हाथों में करेंगे आप, उसके लिए आप लेंगे सोडा, खाने वाला सोडा। इसे मीठा सोडा भी कहते हैं, बेकिंग सोडा भी कहा जाता है। तो खाने वाला सोडा लेना है। बस एक बात का ध्यान रखिए दोस्तों कि खाने वाला जो मीठा सोडा होता है, इसका इस्तेमाल हम लोग कभी भी चेहरे पर नहीं करते हैं। हम लोग चेहरे पर गेहूं के आटे का इस्तेमाल, बेसन का इस्तेमाल, ये सारी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, परंतु सोडे का इस्तेमाल आप हाथ पैरों पर करें, क्योंकि चेहरे की जो स्किन होती है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, मुलायम होती है।
इसलिए नहीं करते हैं। तो मैंने यहाँ पर क्या किया है दोस्तों, जो शक्कर, कॉफ़ी और खाने वाला सोडा, इनको इसमें डाल दिया। सूखी चीज़ें हैं। बस एक बात का ध्यान रखिए, जैसे ही आप इसमें लेमन जूस डालेंगे, आपको इस पैक को फटाफट अपने हाथों पर लगाना है। हाथों पर लगाएँ, पैरों पर लगाएँ, आप अपने अंडर आर्म्स पर भी इसे लगा सकते हैं। सिर्फ चेहरे पर सोडे का इस्तेमाल नहीं करना है। चेहरे के लिए रेमेडी आगे वीडियो में बनाकर बता रही हूँ, दोनों चीज़ें बताने वाली हूँ, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। लेमन जूस डालना, पूरा एक नींबू का रस इसमें लगेगा दोस्तों, बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। जैसे ही लेमन जूस डाला, आपको फटाफट अपने हाथों पर इसे लगा लेना है। इसे लगाकर पंद्रह मिनट रखें। पंद्रह मिनट के बाद आप इसे रगड़ते हुए आप इसे निकालेंगे। शक्कर है ना, शक्कर के चिपचिपेपन के कारण हमारे जो रोए हैं, बाल हैं, वो चिपक जाएँगे। सोडा हमारे बालों की जड़ों को कमज़ोर करता है और बालों को निकालने में लेमन के साथ मिलकर रिएक्ट करता है और हमें इसका रिजल्ट तुरंत मिलता है। इसीलिए इस पैक का इस्तेमाल आपको चेहरे पर नहीं करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा चेहरे की स्किन सॉफ्ट होती है, हाथ पैरों की थोड़ी हार्ड होती है, सख्त होती है। देखिए मैंने हाथों पर अपने लगा लिया है इसे और पंद्रह मिनट के लिए अब मैं इसे ऐसे ही छोड़ दूंगी, क्योंकि टाइम चाहिए सूखने का। जब ये सूखेगा, अभी ठंड का मौसम है ना दोस्तों, तो ड्राई होने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लग रहा है। गर्मी के मौसम में सूखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दस मिनट काफ़ी है, परंतु विंटर सीज़न में हो सकता है पूरा फिफ्टीन मिनट मुझे लग जाए। तो इसे लगा लिया है दोस्तों और अब मैं आपको चेहरे की रेमेडी बता देती हूँ ताकि आप फेस पर भी इसे लगा सकें। चेहरे पर मैं सोडा नहीं डालूंगी, कस्तूरी हल्दी डालूंगी। चेहरे पर हमें किचन वाली हल्दी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, किचन की हल्दी ज़्यादा स्ट्रांग होती है, कस्तूरी हल्दी चेहरे को पीला नहीं करती है। साथ में डालेंगे शक्कर, दो चम्मच शक्कर, वन फोर्थ टीस्पून आपको डालना है वाइल्ड टर्मरिक। अगर वाइल्ड टर्मरिक नहीं है तो चुटकी भर किचन की हल्दी डालें, ज़्यादा नहीं, चुटकी भर, क्योंकि वो बहुत स्ट्रांग होती है। साथ में डालना है दूध। शक्कर, दूध, हल्दी को मिक्स करना है और आप साथ में लेंगे मॉइस्चर के लिए आप यहाँ लेंगे नारियल का तेल, ताकि आपकी त्वचा पर नमी बनी रहे, मॉइस्चर बना रहे। आप यहाँ पर नारियल तेल की जगह शुद्ध घी का, देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने दूध, शक्कर और जो कस्तूरी हल्दी है इसे पका लिया है अच्छी तरह से दोस्तों, और अब आपको इसका इस्तेमाल करना है। चलिए बताती हूँ। धीरे धीरे करके ही आपको इसमें गेहूं के आटे को मिलाते जाना है। गेहूं का आटे की जगह आप यहाँ पर बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों में से किसी एक चीज़ को आप लीजिए, गेहूँ का आटा दो बड़ा चम्मच या फिर आप दो चम्मच बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है दोस्तों, और फिर जो हमने दूध, हल्दी और शक्कर का जो चाशनी बनाई है उसे इसमें धीरे धीरे से आपको ऐड करना है। चेहरे पर लगाएं, होठों के ऊपर लगाएं, आपकी चिन में बाल हैं वहाँ पर लगाएं, पंद्रह मिनट लगाएं। इस पैक का इस्तेमाल सभी उम्र वाले कर सकते हैं। आपकी उम्र कम है तब भी इस्तेमाल करें, आपकी उम्र ज़्यादा है तब भी इस्तेमाल करें। देखिए, मैंने भी यहाँ इसमें शक्कर दूध की जो चाशनी बनाई है उसे डाला है और ये पैक बनकर बिल्कुल तैयार है। इस पैक को पूरे चेहरे पर 15 मिनट के लिए लगाएँ, फिर नीचे से ऊपर की ओर मसाज करते हुए निकालें। शक्कर का जो चिपचिपापन है मैंने 15 मिनट चेहरे पर लगाया था, अब आपको निकाल कर दिखा रही हूँ। ये देखें, ऐसे इस तरह से बत्ती बनाते हुए निकालना है। होठों के ऊपर के जितने बाल हैं ना, सब आपस में चिपक जाते हैं, रगड़ खाते हुए निकलने लगते हैं। जड़ें कमज़ोर होती हैं, हो सकता है कुछ बाल हमारे छूट भी जाएं, कोई बात नहीं। वीक में दो बार आप इस पैक को चेहरे पर लगाएंगे। अपने हाथों के बाल के लिए भी सप्ताह में दो बार लगाएंगे। इससे आपको कई फ़ायदे होने वाले हैं। आपके चेहरे के अनवांटेड हेयर रिमूव होंगे। हल्दी आपके चेहरे के दाग धब्बों को दूर करेगी। कॉफ़ी के अंदर जो कैफीन होता है वो हमारे रंग को साफ करता है। कॉफ़ी हल्दी दोनों बहुत अच्छे हैं स्किन के लिए। साथ ही साथ हमारे चेहरे की सारे डेड सेल रिमूव होंगी, सारी मृत कोशिकाएं अलग होंगी, जिससे हमारे चेहरे पर निखार आएगा। तो एक हाथ में मैंने हल्दी का पैक लगाया है और मैंने अपने दूसरे हाथ में कॉफ़ी का पैक लगाया। आपको दोनों तरह के पैक बना के दिखाए हैं मैंने। चेहरे पर हल्दी वाला, उसी को मैंने एक हाथ पे लगा लिया था हल्दी वाले को। एक हाथ पर मैंने कॉफ़ी का बनाया है जिसमें मैंने सोडे का इस्तेमाल किया है। तो रेमेडी को ट्राई ज़रूर करिएगा, कमेंट ज़रूर करेंगे दोस्तों कि आप इस वीडियो को दुनिया की किस जगह से बैठकर देख रहे हैं। कमेंट में आप अपना नाम लिखिए और जगह का नाम लिखिए, ताकि अगले वीडियो में मैं आपका नाम अनाउंस कर सकूं, आपको thanks बोल सकूं मेरा वीडियो देखने के लिए। इस तरह से रगड़ते हुए निकालना है। मेरा हल्दी वाला पैक जल्दी सूख गया है, कॉफ़ी वाला पैक अभी सूखा नहीं है, इसलिए रगड़ने में थोड़ा टाइम लग रहा है। बस इस तरह से मसाज करते हुए निकालें, जैसे मैंने अपने चेहरे के सारा पैक उतारा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब।